Hello Friends, कैसे हैं आप सब। आज है दोस्तों संडे और मन करता है कुछ स्पेशल बनाने का, लेकिन स्पेशल भी हो और साथ में झटपट भी बन जाए। तो अब हरी हरी मटर मार्केट में आनी शुरू हो गई हैं। तो आज मैंने बनाया ये बहुत ही टेस्टी matar paneer pulao, जिसे आप बहुत ही आसानी से चुटकियों में बना लेंगे। और इसके साथ सर्व किया मैंने दही और पापड़। तो लीजिए हमारा लंच तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा matar paneer pulao हमारा बनकर तैयार हुआ है, वो भी प्रेशर कुकर में। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिए एक छोटा कप Basmati Rice. ये मैंने कच्चा वाला Basmati Rice ही लिया है। और अब आप इसे एक बर्तन में डालकर अच्छे से दो तीन बार धुलकर पानी में भिगा दें आधा घंटे के लिए। फिर मैंने गैस पर रखा एक पैन, इसमें डाला एक चम्मच ऑयल और सबसे पहले इसमें कुछ काजू के टुकड़ों को फ्राई कर लेना है। अच्छे से गोल्डन होने तक आप काजू को फ्राई कर लें। और अब इसी में डाल दिया मैंने 100 ग्राम के करीब पनीर, जिसे मैंने इस तरीके से क्यूब्स में कट कर लिया है। और पनीर को भी आप गोल्डन फ्राई कर लें। पनीर फ्राई करके ही पुलाव में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए अच्छे से पनीर हमारा गोल्डन होने लगा है। तो इस तरीके से जब लगे पूरा गोल्डन हो गया है तो आप निकाल लें। और अब आधा घंटे बाद मैंने रख लिया एक प्रेशर कुकर और इसमें डाल दें दो बड़े चम्मच ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हो एक tejpat, दो लौंग, चार पाँच काली मिर्ची और आधा चम्मच जीरा। और ये सारी चीज़ें जैसे ही तड़कें आप इसमें डाल दें दो प्याज, जिसे इस तरीके से मैंने लंबाई में कट कर लिया है, लेकिन पतली पतली स्लाइस में ही कट करें। और प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन होने तक भून लेना है, जब तक ये अच्छे से गोल्डन ना हो जाए। अब इसमें मैंने कुछ अदरक के लच्छे और दो से तीन हरी मिर्चें इस तरीके से दो टुकड़ों में डाल दी हैं। तो देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन हो चुका है। इस समय मैंने इसमें डाल दी आधा कप मटर और मटर डालकर कुछ सेकंड्स आप भूनें। और इसमें इसी समय डाल दें जो हमने चावल भिगा के रखे थे वो। पानी निकाल कर आप चावल इसमें पहले डालें, शुरू में पानी को बिल्कुल नहीं डालना है। और अब इन मटर और चावल दोनों चीज़ों को प्याज के साथ अच्छे से एक से दो मिनट आप हाई फ्लेम पर भूनें, जिससे हमारे जो चावल हैं थोड़े हल्के हल्के सिक जाएंगे। और इसी समय डाल दिया मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इस तरीके से चावल को भून लेने से जो पुलाव है हमारा बहुत अच्छा खिला खिला बनता है, बिल्कुल भी एक दूसरे से नहीं चिपकता है। तो अब बारी आती है दोस्तों इसमें पानी डालने की। जैसा कि हमने एक कप चावल लिए थे तो और आधा घंटा उसे भिगाया, तो मैं इसमें एक कप ही पानी डालूंगी, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालूंगी। ज़्यादा से ज़्यादा आप सवा कप कर दें। और इसी समय जो फ्राई किए हुए पनीर थे और काजू वो डाल दें। और अब इसमें मैंने डाल दिया एक छोटा चम्मच देसी घी का और लिड लगाकर गैस का फ्लेम लो कर दें और एक सीटी तक पका लें। अब साइड में हम सेक लेते हैं पापड़ को भी, क्योंकि पुलाव है तो पापड़ तो इसके साथ बनता ही है। तो मैंने पापड़ को इस तरीके से सेक कर और बस इसे गोल रोल में फोल्ड कर दिया गरम-गरम ही।
तो लीजिए, हमारा कुकर भी ठंडा हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा पुलाव बना है। ऊपर से डाल दे बारीक कटा हरा धनिया। तो देखिए, मैं आपको पुलाव का टेक्सचर भी दिखाती हूँ कि एक एक चावल बिल्कुल खिला खिला बना है। कुकर में पुलाव बनाने का बस यही है कि आप पानी का जो मेज़रमेंट है वो बिल्कुल ठीक रखें। अगर थोड़ा भी ज़्यादा कर देंगे तो ये पुलाव आपका गीला हो जाएगा। तो चलिए कर लेते हैं सर्व। तो लीजिए दोस्तों, हमारा बहुत ही टेस्टी चटपटा matar paneer pulao सर्व के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा पुलाव हमारा झटपट बनकर तैयार हुआ है। जो खाएगा वो तारीफ़ ज़रूर करेगा आपकी। और इसके साथ मैंने नॉर्मल दही में बस थोड़े मसाले डालकर सर्व कर लिया है और साथ में पापड़ को सर्व कर लिया है। तो लीजिए, हमारा संडे का स्पेशल लंच तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो जब ज़्यादा काम करने का मूड ना हो तो फटाफट से बना डालिए ये टेस्टी सा matar paneer pulao. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।